चाहे मर जाना दीपावली पर गाय को एक चीज जरूर खिला देना बहुत ही चमतकारी। तो यकीन मानिये आपके जीवन से दुख दरिद्रता गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी क्योंकि मा लक्ष्मी के साथ साथ गौ माता का भी आशिरवाद आपको मिलेगा और उनकी कृपा से आपके जीवन में किसी तरह का कोई कष्ट नहीं रह जाएगा आपके द्वा इने लोगों को गौमाता की लगातार कई वर्षों तक सेवा करने से मिलता है उतना पुने आपको मात्र अपने हाथों से यह एक चमतकारी चीज़ खिला देने से मिलेगा इसलिए इस दिवाली आप भी इस उपाय को जरूर करें आपके घर के आसपास मौजूद किसी भी ग हमेशा बनी रहेगी गाय को कौन सी चीज खिलानी है इस बारे में फुल इन्फोमेशन के लिए विडियो को पूरा जरूर देखें सनातन धर्म में गाय को पूजनिये माना जाता है शास्त्रों की मान्यता अनुसार किसी के ऊपर अगर पित्रिदोश कालसर्प दोश या अन कट जाते है क्योंकि हिंदू धर्म में की मान्यता अनुसार गाय के अंदर 33 कोटी देवी देवताओं का वास माना जाता है तभी तो हिंदू धर्म में रोज बनाई जाने वाली पहली रोटी गाय को खिलाई जाती है क्योंकि ऐसा करने से घर के सभी सदस्यों को पुने फल क प्रति दिन रोटी खिलाने से घर में कभी भी धन्धाने की कमी नहीं होती ज्योतिश के अनुसार, यदि कुछ खास्त योहारों और विशेश दिनों में भी गाय की पूजा करें और गाय को रोटी खिलाएं, तो कई तरह के दोश और परेशानियों से निजात मिलती है, गाय क कौन सी चीज खिलानी चाहिए, जिससे आपके जीवन में सुख सम्रिध्धी आएगी चलिये जान लेते है, कि दिवाली के दिन गाय को कौन सी चीज खिलाने से अपारधन संपत्ति की प्राप्ति होगी मा लक्ष्मी की कृपाद्रिष्टी, आपके उपर हमेशा बनी और आपके घर में सुख सम्रिध्धी का वास होगा महाशिवरात, री के दिन आप गाय को एक रोटी और सफेद चावल जरूर खिलाएन संभव हो, तो आप गाय को साथ रोटियां खिला सकते हैं, क्योंकि वास्तु शास्त्र के अनुसार साथ नंबर शुग माना जाता है, और अगर आप किसी भी सोमवार या दिवाली के दिन गौमाता को बेलपत्र या हरी घास खिलाते हैं, तो यकीन मानिये आपके द्वारा जाने अंजाने में किये गए, सभी पाप कट जाएंगे और आपको अपने जीवन में पॉजिटिव चेंज देखने को मिलेगा आपके और मन और घर के भीतर से नेगेटिव एनरजी दूर हो जाएगी और हर तरफ पॉजिटिव एनरजी का वास होगा, आप अगर चाहते हैं कि आपके घर में सुक समरिधी बनी रहे और आपके जीवन से दुख दरिद्रता दूर हो जाए, तो कभी भी गाय को जूठन नहीं ख छाहिए, आमतोर पर घरों में लोग बचा हुआ खाना इकठा करके गाय को खिलाते हैं, ऐसा करने से आप आपके भागीदार बनते हैं, क्योंकि जिस गाय की आप पूजा करते हैं, उसी गाय को आप अपना जूठा खाना अगर खिलाते हैं, तो आपको पुनेफल की प्रविवार को गाय को शुद्ध घी लगी रोटी खिलाना चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति की कुंदली में सूर्य मजबूत होता है और उसका आत्मविश्वास बरता है जिससे उसके द्वारा किये गए किसी भी कारे में उसे भरपूर सफलता प्राप्त होती है और उसका व्यक्ति गौमाता की सेवा करता है अपने हाथों से हराचारा यानि घास खिलाता है उसे बैकुंट की प्राप्ति होती है इसके अलावा आपके घर में किसी भी सदसे की कुंदली में अगर पित्री दोश है शुक रनीचे राशी पर बैठा है तो उस व्यक्ति को गौमाता की पूजा और सिवा जरूर करनी चाहिए बनी पहली रोटी खिलाने के साथ साथ ऐसे व्यक्ति को अपनी थाली से भी पहले एक रोटी निकाल कर अपने हाथों से गाय को खिलाने के बाद ही भोजन करना चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति को 33 करोर देवी देवताओं का एक साथ प्राप्त होता है। इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में गुरु ग्रह के कमजोर होने से आपको परेशानी झेलनी पर रही है। यानि आपकी बहुत सारी परेशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। यदि आप गुरुवार के दिन गाय को गुर्चना या चने की डाल खिलाते हैं। इसके अलावा आप गाय को कभी भी परेशान ना करे ना ही उसे मारे ऐसा करने से भी आपके उपर परेशानिया बर। सकती है यदि आपका विश्वास है कि गाय हमारी माता है तो मा की हमेशा सेवा करनी। चाहिए उन्हें अगर कष्ट होगा तो आपके जीवन में भी कष्ट जरूर होगा दिवाली के दिन सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ अगर आप गाय को रोटी खिलाने के बाद गाय के उपर प्यार से हाथ फिर कर अपनी मनोकामना बोले तो आपकी मनोकामना जरू जरूर पूरी होगी गाय की सेवा करने से या गाय का दान करने से वेक्ति के उपर लगे हुए कई तरह के दोश और पाप मिच जाते हैं गाय की सेवा करने वाले या गाय को अपने हाथों से प्रतिदिन रोटी खिलाने वाले वेक्ति को कई यगे करने के बराबर पुने फल प्राप्ति होती है। अगर आपने कर लिया तो यकीन मानिये आपके जीवन से दुख दरिद्रता गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी क्योंकि मा लक्ष्मी के साथ साथ गौ माता का भी आशिरवाद आपको मिलेगा और उनकी कृपा से आपके जीवन में किसी तरह का कोई कष्ट नहीं रह ज रख देगा जितना पुने लोगों को गौ माता की लगातार कई वर्षों तक सेवा करने से मिलता है उतना पुने आपको मातर अपने हाथों से यह एक चमतकारी चीज खिला देने से मिलेगा इसलिए इस दिवाली आप भी इस उपाय को जरूर करें आपके घर के आसपास मौ आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी गाय को कौन सी चीज खिलानी है इस बारे में फुल इंफोमेशन के लिए विडियो को पूरा जरूर देखें सनातन धर्म में गाय को पूजनिय माना जाता है शास्तरों की मान्यता अनुसार किसी के ऊपर अगर पित्रिदोश कालसर्प दो उसके सभी पाप कट जाते है क्योंकि हिंदू धर्म में की मान्यता अनुसार गाय के अंदर 33 कोटी देवी देवताओं का वास माना जाता है तभी तो हिंदू धर्म में रोज बनाई जाने वाली पहली रोटी गाय को खिलाई जाती है क्योंकि ऐसा करने से घर के सभी सदस्य पुने फल की प्राप्ति होती है और गाय की पूजा करने से या प्रति दिन रोटी खिलाने से घर में कभी भी धन्धाने की कमी नहीं होती ज्योतिश के अनुसार, यदि कुछ खास्त योहारो और विशेश दिनों में भी गाय की पूजा करे और गाय को रोटी खिलाए तो कई तरह के दोश और परेशानियों से निजात मिलती है, गाय को कौन सी चीज खिलानी चाहिए, जिसे आपके जीवन में सुख समरिधी आएगी चलिये जान लेते हैं, कि दिवाली के दिन गाय को कौन सी चीज खिलाने से अपारधन संपत्ति की प्राप्ति होगी मा लक्ष्मी की क और सफेद चावल जरूर खिलाएं संभव हो, तो आप गाय को साथ रोटिया खिला सकते हैं, क्योंकि वास्तु शास्त्र के अनुसार साथ नंबर शुब माना जाता है, इसके अलावा जो व्यक्ति गौमाता को महाशिवरात्री के दिन घी के लड़ू खिलाता है, तो उसके पिछले जन और वर्तमान जन के सारे पाप कट जाते हैं, और अगर आप किसी भी सोमवार या दिवाली के दिन गौमाता को बेल पत्र या हरी घास खिलाते हैं, तो यकीन मानिये आपके द्वारा जाने अंजाने में किये गए, सभी पाप कट जाएंगे, और आपको अपने जीवन में पॉजिटिव चेंज देखने को मिलेगा आपके मन, और घर के भीतर से नेगेटिव एनरजी दूर हो जाएगी और हर तरफ पॉजिटिव एनरजी का वास होगा, आप अगर चाहते हैं कि आपके घर में सुक समरिधी बनी रहे और आपके जीवन से दुख दरिद दूर हो जाए तो कभी भी गाय को जूठन नहीं खिलाना चाहिए, आमतोर पर घरों में लोग बचा हुआ खाना इकठा करके गाय को खिलाते हैं, ऐसा करने से आप आपके भागीदार बनते हैं, क्योंकि जिस गाय की आप पूजा करते हैं, उसी गाय को आप अपना जूठा खाना अगर खिलाते हैं, तो आपको पुने फल की प्राप्ती कैसे मिलेगी, इसलिए आप गाय को हमेशा साफ खाना खिलाना चाहिए, तभी आपके जीवन की, सारी इच्छाएं पूरी होंगी, और गौमाता के साथ ही सभी देवी देवताओं का आशिरवात प्राप्त होगा यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य कमजोर है, तो उसे हर रविवार को गाय को शुद्ध घी लगी रोटी खिलाना चाहिए, ऐसा करने से व्यक्ति की कुंडली में सूर्य मजबूत होता है, और उसका आत्मविश्वास बरता है, जिससे उसके द्वारा किये गए, क अपने हाथों से हराचारा यानी घास खिलाता है, उसे बैकुंट की प्राप्ति होती है। भोजन करना चाहिए, ऐसा करने से व्यक्ति को 33 करोर देवी देवताओं का आशिरवाद एक साथ प्राप्त होता है। समझ जाए कि आपको अपनी लंबी बीमारी से चुटकारा मिलने वाला है और आपके घर में सुक सम्रिध्धी आने वाली है। इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में गुरु ग्रह के कमजोर होने से आपको परेशानी जहलनी पर रही है। आपके द्वारा किये गए कारियों में सफलता नहीं मिल रही है तो आप किसी भी। गुरुवार के दिन विश्णु भगवान की पूजा करके गाय को गुर्चना या चने की दाल खिलाएं ऐसा करने से गुरु ग्रह मजबूत होता है। सुक सौभागय और खुशाल दामपत्य जीवन मिलता है। विवाह में आरही बाधाय भी दूर होती है। यानि आपकी बहुत सारी परेशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा, यदि आप गुरुवार के दिन गाय को गुर्चना या चने की दाल खिलाते हैं, इसके अलावा आप गाय को कभी भी परेशान ना करे ना ही उसे मारे ऐसा करने से भी आपके उपर परेशानिया सकती है, यदि आपका विश्वास है कि गाय हमारी माता है, तो मा की हमेशा सेवा करनी। उपर लगे हुए कई तरह के दोश और पाप मिच जाते हैं, गाय की सेवा करने वाले या गाय को अपने हाथों से प्रतिदिन रोटी खिलाने वाले विक्ति को कई यगे करने के बराबर पुनेफल की प्राप्ति होती है, चाहे मर जाना दीपावली पर गाय को एक चीज जर दोश को समाप्त करना चाहते हैं, तो एक इसे विशेश उपाए आपको भी करना होगा दीपावली के दिन, आप किसी भी कीमत पर अपने हाथों से गाय को बताई गई एक चीज जरूर खिला दे, यह चमतकारी उपाए अगर आपने कर लिया, तो यकीन मानिये, आपके पासे आपके जीवन में किसी तरह का कोई कष्ट नहीं रह जाएगा, आपके द्वारा किये, गए हर एक कारे में आपको भरपूर सफलता मिलेगी दीपावली के दिन किया गया, यह उपाए आपके जीवन को पूरी तरह से बदल कर कर रख देगा, जितना पुने लोगों को गौमाता की लगातार कई वर्षों तक सेवा करने से मिलता है, उतना पुने आपको मातर अपने हाथों से यह एक चमतकारी चीज खिला देने से मिलेगा, इसलिए इस दिवाली आप भी इस उपाए को जरूर करें, आपके घर के आसपास मौजूद, किसी भी गाय को आप ये बनी रहेगी गाय को कौन सी? चीज खिलानी है, इस बारे में फुल इन्फोमेशन के लिए विडियो को पूरा जरूर देखें। क्योंकि हिंदू धर्म में की मान्यता अनुसार गाय के अंदर 33 कोटी देवी देवताओं का वास माना जाता है, तभी तो हिंदू धर्म में रोज बनाई जाने वाली पहली रोटी गाय को खिलाई जाती है क्योंकि ऐसा करने से घर के सभी सदस्यों को पुने फल की प्राप् और विशेश दिनों में भी गाय की पूजा करे और गाय को रोटी खिलाए तो कई तरह के दोश और परेशानियों से निजात मिलती है गाय को कौन सी चीज खिलानी चाहिए जिससे आपके जीवन में सुख सम्रिधी आएगी चलिये जान लेते है कि दिवाली के दिन गाय को कौ कौन सी चीज खिलाने से अपार्धन संपत्ति की प्राप्ति होगी मा लक्ष्मी की कृपाद्रिष्टी आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी और आपके घर में सुख सम्रिधी का वास होगा महाशिवरात री के दिन आप गाय को एक रोटी और सफेद चावल जरूर खिलाएं स संभव हो तो आप गाय को साथ रोटियां खिला सकते हैं क्योंकि वास्तु शास्त्र के अनुसार साथ नंबर शुब माना जाता है इसके अलावा जो व्यक्ति गौमाता को महाशिवरात्री के दिन घी के लड़ू खिलाता है तो उसके पिछले जन और वर्तमान जन के सारे प पाप कट जाएंगे और आपको अपने जीवन में पॉजिटिव चेंज देखने को मिलेगा आपके मन और घर के भीतर से नेगेटिव एनरजी दूर हो जाएगी और हर तरफ पॉजिटिव एनरजी का वास होगा आप अगर चाहते हैं कि आपके घर में सुक सम्रिधी बनी र खिलाते हैं ऐसा करने से आप आप के भागीदार बनते हैं क्योंकि जिस गाय की आप पूजा करते हैं उसी गाय को आप अपना जूठा खाना अगर खिलाते हैं तो आपको पुने फल की प्राप्ति कैसे मिलेगी इसलिए आप गाय को हमेशा साफ खाना खिलाना चाहिए तभ पूरी इच्छाएं पूरी होंगी और गौमाता के साथ ही सभी देवी देवताओं का आशिरवाद प्राप्त होगा। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य कमजोर है तो उसे हर रविवार को गाय को शुद्ध घी लगी रोटी खिलाना चाहिए। इसके अलावा आपके घर में किसी भी सदसे की कुण्ड़ी में पूर्णा करने से व्यक्ति की कुंडली में सूर्य मजबूत होता है और उसका आत्मविश्वास बरता है। जिससे उसके द्वारा किये गए, किसी भी कारे में उसे भरपूर सफलता प्राप्त होती है और उसका जीवन सुक सम्रिधी से भर जाता है। को माता की पूजा और सेवा जरूर करनी चाहिए, बनी पहली रोटी खिलाने के साथ साथ ऐसे व्यक्ति को अपनी थाली से भी पहले एक रोटी निकाल कर अपने हाथों से गाय को खिलाने के बाद ही भोजन करना चाहिए, ऐसा करने से व्यक्ति को 33 करोर देवी देवताओं क भी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, तो आप केवल इतना करें कि दिवाली के दिन आप एक बालती पानी में 11 चमच शक्कर मिलाकर गौमाता को पिला दे, अगर गौमाता ये सारा पानी खुशी-खुशी पी लेती है, तो समझ चाये कि आपको अपनी लंबी बीमारी से छुटका आपके घर में सुक सम्रिधि आने वाली है, इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में गुरु ग्रह के कमजोर होने से आपको परेशानी झेलनी पर रही है, आपके द्वारा किये गए कारियों में सफलता नहीं मिल रही है, तो आप किसी भीुरुवार के दिन विश्नु आमपत्य जीवन मिलता है, विवाह में आरही बाधाय भी दूर होती है, यानि आपकी बहुत सारी परेशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा, यदि आप गुरुवार के दिन गाय को गुर चना या चने की डाल खिलाते है, इसके अलावा आप गाय को कभी भी परेश परेशान ना करे ना ही, उसे मारे ऐसा करने से भी आपके ऊपर परेशानिया बर। सक्ति है, यदि आपका विश्वास है कि गाय हमारी माता है, तो मा की हमेशा सेवा करनी। चाहिए उन्हें अगर कष्ट होगा, तो आपके जीवन में भी कष्ट जरूर होगा दिवाली के दिन सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ अगर आप गाय को रोटी खिलाने के बाद गाय के ऊपर प्यार से हाथ फिर कर अपनी मनोकामना बोले, तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी गाय की सेवा करने से या गाय का दान करने से वेक्ति के उपर लगे हुए कई तरह के दोश और पाप मिच जाते हैं, गाय की सेवा करने वाले या गाय को अपने हाथों से प्रतिदिन रोटी खिलाने वाले वेक्ति को कई यगे करने के बराबर पुन्य फल की प्राप्ति होती है चाहे मर जाना दीपावली पर गाय को एक चीज जरूर खिला देना बहुत ही चमतकारी आप भी अगर इस दीपावली मा लक्षमी की विशेश क्रिपा प्राप्त करना चाहते है अपने जीवन में मौझूद ग्रह दोश को समाप्त करना चाहते है तो एक इसे विशेश उपाए आपको भी करना होगा दीपावली के दिन आप किसी भी कीमत पर अपने हाथों से गाय को बताई गई एक चीज जरूर खिला दे यह चमतकारी उपाए अगर आपने कर लिया तो यकीन मानिये आपके जीवन से दुख दरिद्रता गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी क्योंकि मा लक्ष्मी के साथ-साथ गौमाता का भी आशिरवाद आपको मिलेगा और उनकी क्रिपा से आपके जीवन में किसी तरह का कोई कश्ट नहीं रह जाएगा आपके द्वारा किये गए हर एक कारे में आपको भरपूर सफलता मिलेगी दीपावली के दिन किया गया यह उपाए आपके जीवन को पूरी तरह से बदल कर कर रख देगा जितना पुने लोगों को गौमाता की लगातार कई वर्षों तक सेवा करने से मिलता है उतना पुने आपको मातर अपने हाथों से यह एक चमतकारी चीज खिला देने से मिलेगा इसलिए इस दिवाली आप भी इस उपाए को जरूर करें आपके घर के आसपास मौजूद किस किसी भी गाय को आप ये चीज अपने हाथों से खिला दे और फिर देखिए चमतकार आपके जीवन में हेर सारी सुक सम्रिध्धी आएगी मा लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी गाय को कौन सी चीज खिलानी है इस बारे में फुल इन्फोमेशन के लिए विडियो को पूरा जरूर देखें सनातन धर्म में गाय को पूजनिय माना जाता है शास्त्रों की मान्यता अनुसार किसी के ऊपर अगर पित्रिदोश कालसर्प दोश या अन्य कोई भी बरा दोश है तो मातर एक गाय को अपने हाथों से खाना खिलाने से या गौदान करने से उसके सभी दोश दूर हो जाते है उसके सभी पाप कट जाते है क्योंकि हिंदू धर्म में की मान्यता अनुसार गाय के अंदर 33 कोटी देवी देवताओं का वास माना जाता है तभी तो हिंदू धर्म में रोज बनाई जाने वाली पहली रोटी गाय को खिलाई जाती है क् ऐसा करने से घर के सभी सदस्यों को पुने फल की प्राप्ती होती है और गाय की पूजा करने से या प्रती दिन रोटी खिलाने से घर में कभी भी धन्धाने की कमी नहीं होती जोतिश के अनुसार, यदि कुछ खास त्योहारों और विशेश दिनों में भी गाय की पूजा करे और गाय को रोटी खिलाए, तो कई तरह के दोश और परेशानियों से निजात मिलती है, गाय को कौन सी चीज खिलानी चाहिए, जिसे आपके जीवन में सुख समरिधी आएगी चलिये जान लेते है, कि दिवाली के दिन गाय को कौन सी चीज खिलाने से अपारधन संपति की प् री के दिन आप गाय को एक रोटी और सफेद चावल जरूर खिलाएन संभव हो, तो आप गाय को साथ रोटियां खिला सकते हैं, क्योंकि वास्तु शास्त्र के अनुसार साथ नंबर शुब माना जाता है, इसके अलावा जो व्यक्ति गौमाता को महाशिवरात्री के दिन घी क लड़ू खिलाता है, तो उसके पिछले जन और वर्तमान जन के सारे पाप कट जाते हैं, और अगर आप किसी भी सोमवार या दिवाली के दिन गौमाता को बेलपत्र या हरी घास खिलाते हैं, तो यकीन मानिये आपके द्वारा जाने अंजाने में किये गए, सभी पाप कट जाएंगे और आपको अपने जीवन में पॉजिटिव चेंज देखने को मिलेगा आपके मन, और घर के भीतर से नेगेटिव एनरजी दूर हो जाएगी और हर तरफ पॉजिटिव एनरजी का वास होगा, आप अगर चाहते हैं कि आपके घर में सुक समरिधी बनी रहे और आ गाय को खिलाते हैं, ऐसा करने से आप आप के भागीदार बनते हैं, क्योंकि जिस गाय की आप पूजा करते हैं, उसी गाय को आप अपना जूठा खाना अगर खिलाते हैं, तो आपको पुने फल की प्राप्ती कैसे मिलेगी, इसलिए आप गाय को हमेशा साफ खाना खिलाना चाहिए तभी आपके जीवन की, सारी इच्छाएं पूरी होंगी और गौमाता के साथ ही सभी देवी देवताओं का आशिरवाद प्राप्त होगा, यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूरे कमजोर है, तो उसे हर रविवार को गाय को शुद्ध घी लगी रोटी खिलाना च चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति की कुंडली में सूरे मजबूत होता है, और उसका आत्मविश्वास बरता है, जिससे उसके द्वारा किये गए, किसी भी कारे में उसे भरपूर सफलता प्राप्त होती है, और उसका जीवन सुख सम्रिधी से भर जाता है, शास्त्रों के भी सदसे की कुंडली में अगर पित्री दोश है शुक, रनीचे राशी पर बैठा है, तो उस व्यक्ति को गौमाता की पूजा और सेवा जरूर करनी चाहिए, बनी पहली रोटी खिलाने के साथ साथ, ऐसे व्यक्ति को अपनी थाली से भी पहले एक रोटी निकाल कर अपने हाथों से गाय को खिलाने के बाद ही भोजन करना चाहिए, ऐसा करने से व्यक्ति को 33 करोर देवी देवताओं का आशिरवाद एक साथ प्राप्त होता है, आपके घर में अगर कोई काफी समय से बीमार है और लाक इलाज करने के बाद भी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, तो आ अगर गौमाता ये सारा पानी खुशी-खुशी पी लेती है, तो समझ चाये कि आपको अपनी लंबी बीमारी से चुटकारा मिलने वाला है और आपके घर में सुख सम्रिधी आने वाली है, इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में गुरु ग्रह के कमजोर होने से आपको परेशानी जहलनी पर रही है, आपके द्वारा किये गए कारियों में सफलता नहीं मिल रही है, तो आप किसी भी, गुरुवार के दिन विश्नु भगवान की पूजा करके गाय को गुर्चना या चने की दाल खिलाएं ऐसा करने से गुरु ग्रह मजबूत होता है, सुख गुरुवार के दिन गाय को गुर्चना या चने की दाल खिलाते है, इसके अलावा आप गाय को कभी भी परेशान ना करे ना ही उसे मारे ऐसा करने से भी, आपके उपर परेशानिया बर। गाय के उपर प्यार से हाथ फिर कर अपनी मनोकामना बोले, तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी गाय की सेवा करने से या गाय का दान करने से वेक्ति के उपर लगे हुए कई तरह के दोश और पाप मिच जाते है, गाय की सेवा करने वाले या गाय को अपने हाथों से प्रतिदिन रोटी खिलाने वाले विक्ति को कई अगे करने के बराबर पुन्य फल की प्राप्ति होती है। चाहे मर जाना दीपावली पर गाय को एक चीज जरूर खिला देना ये इन्फोमेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको गुरु जी की कृपा प्राप्त होती रहे। झाल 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 झाल